चुनावों में खबरें आती हैं कि नेता खुद को जिताने के लिए जनता को अलग अलग तरह के प्रलोभन देते हैं, जिस पर अनावश्यक रूप से पैसा खर्च होता है। और जो प्रत्याशी आर्थिक तौर पर मजबूत नहीं होते, उनके सामने समस्या खड़ी हो जाती है, क्योंकि जनता उनसे प्रभावित होती है जो मुफ्त की चीजें बांटते हैं। इस पर रोक लगाने के लिए चुनाव पैनल ने चुनाव खर्च की निगरानी प्रक्रिया के तहत कुल खर्च की दरें तय कर दी हैं। आइए जानते हैं कि क्या है चुनावी रेट कार्ड और क्या है समोसा, बिरयानी, मटन चिकन और चाय की तय कीमतें। जाने कहाँ कितने रुपए खर्च कर सकेंगे प्रत्याशी।
लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। देश के कई हिस्सों में प्रत्याशियों ने अपना प्रचार अभियान भी शुरू कर दिया है। इसी बीच जिला चुनाव पैनल ने चुनाव खर्च की निगरानी प्रक्रिया के तहत कुल खर्च की दरों को तय करना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि देश की 543 लोकसभा सीटों पर सात चरणों में मतदान होगा। 19 अप्रैल को पहले चरण के अंतर्गत 102 सीटों पर मतदान होना है। मतगणना 4 जून को होगी। नामांकन के बाद से प्रत्याशियों को खर्च का पूरा ब्यौरा रखना होगा। सार्वजनिक बैठकों और प्रचार अभियान के दौरान उम्मीदवार अगर लोगों को चाय और समोसा खिलाना पिलाना चाहता है तो इसके लिए भी दाम तय कर दिए गए हैं। पंजाब के जालंधर में एक उम्मीदवार एक कप चाय पर पंद्रह रुपए और एक समोसे पर भी इतने ही रुपए खर्च कर सकता है। मध्य प्रदेश के मंडला में एक कप चाय की कीमत सात रुपए और समोसे की कीमत साढ़े सात रुपए तय की गई है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि प्रत्याशियों को अपने खर्च का प्रबंधन निर्धारित सीमा के अंदर ही करना होगा। पंजाब के जालंधर में छोले भटूरे की कीमत चालीस रुपए तय की गई है। वहीं मटन और चिकन की कीमत ढाई सौ रुपए और पाँच सौ रुपए प्रति किलोग्राम होगी। मेन्यू में शामिल डोडा मिठाई की कीमत साढ़े चार सौ रुपए प्रति किलोग्राम और घी की पिन्नी का मूल्य तीन सौ रुपए प्रति किलोग्राम तय किया गया है। लस्सी बीस रुपए और नींबू पानी पंद्रह रुपए प्रति ग्लास। मध्य प्रदेश के बालाघाट के रेट कार्ड में चाय की कीमत पाँच रुपए से कम है, लेकिन समोसे की कीमत दस रुपए से अधिक है। बालाघाट रेट कार्ड में इडली, सांभर वड़ा, पोहा जलेबी की कीमत भी बीस रुपए रखी गई है। वहीं डोसा और उपमा की कीमत तीस रुपए तय की गई है। हिंसा प्रभावित मणिपुर के थौबल जिले में चाय, समोसा, कचौरी, खजूर और गाजा मिठाई की कीमत दस रुपए रखी गई है। टेंगनोपाल जिले में उम्मीदवारों को काली चाय के लिए पाँच रुपए और दूध वाली चाय के लिए दस रुपए का भुगतान करना होगा। वहीं बत्तख और सुअर के मांस की कीमत तीन सौ और चार सौ रुपए प्रति किलोग्राम तय की गई है। चिकन और रोहू, मृगल और सारेंग जैसी मछलियों को भी सूची में शामिल किया गया है। चेन्नई में चाय की कीमत दस रुपए से बढ़ाकर पंद्रह रुपए और कॉफी की कीमत पंद्रह रुपए से बढ़ाकर बीस रुपए की गई है, जबकि चिकन बिरयानी की कीमत 2019 की तुलना में एक सौ अस्सी रुपए से घटाकर एक सौ पचास रुपए प्रति पैकेट कर दी गई है। उत्तरी गोवा में उम्मीदवार पंद्रह रुपए में बटाटा वड़ा खा सकते हैं। चाय की कीमत पंद्रह रुपए तय की गई है, वहीं कॉफी की कीमत बीस रुपए होगी। हरियाणा के जींद में उम्मीदवार तीन सौ रुपए में तंदूर किराए पर ले सकते हैं। वहीं दाल मखनी और मिक्स वेज जैसे व्यंजन एक सौ तीस रुपए में उपलब्ध हैं, जबकि मटर पनीर की कीमत एक सौ साठ रुपए रखी गई है।
बटर नान, मिस्सी रोटी और सादी रोटी, काजू कतली और गुलाब जामुन को सूची में शामिल किया गया है। रेट कार्ड में महँगे बुनियादी ढांचे जैसे हेलीपैड, लग्जरी वाहन और फार्म हाउस से लेकर फूल माला, गुलदस्ते, कूलर, टावर एसी, टोपी, झंडे और सोफा जैसी अलग अलग वस्तुओं को शामिल किया गया है। रेट कार्ड में प्रचार के लिए टाटा सफारी या स्कॉर्पियो से लेकर होंडा सिटी और जनता को रैली तक ले जाने के लिए बस और विभिन्न वाहनों के किराए पर लेने की दरों को निर्धारित किया गया है। रेट कार्ड में प्रचार सामग्री को भी शामिल किया गया है। आंध्र प्रदेश समेत अधिकांश राज्यों में लोकसभा प्रत्याशी की खर्च सीमा पचानवे लाख रुपए निर्धारित है, मगर अरुणाचल प्रदेश, गोवा और सिक्किम में ये सीमा पचहत्तर लाख रुपए है। वहीं केंद्र शासित प्रदेशों में उम्मीदवारों की व्यय की सीमा क्षेत्र के आधार पर पचहत्तर लाख से पचानवे लाख रुपए तक रखी गई है।